नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय श्री कृष्ण सभी को, राधे राधे सभी को, गुड मॉर्निंग, प्यार भरा नमस्कार। आज हम बात करने वाले bstc काउंसलिंग 2023 को लेकर। जैसे कि आप सभी को पता है कि आपके अक्टूबर में आपके काउंसलिंग करवाई थी बच्चों को, नवंबर पूरा निकल चुका है और दिसंबर की शुरुआत लग चुकी है, आपको पता है, और अभी तक काउंसलिंग के बारे में, लिस्ट के बारे में कोई अपडेट नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको एक बात कही थी कि हम एक दिसंबर को विभाग को क्या करेंगे, जीमेल करेंगे, परंतु मेरी बात ध्यान सुनना, मैं आपको इस वीडियो के अंदर सारी डाउट, सारे सेशन आपको क्लियर करने वाला हूं। वीडियो को छोड़ के नहीं जाना है। यदि आप चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पास में बेल आइकन घंटी को भी ऑन कर लेना ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल पाए। कि बात करें कि घोटाला किया गया, आपको पता है कि किस प्रकार से घोटाला किया, क्या विभाग ने वाकई में घोटाला किया, तो आपके ऊपर इसके ऊपर बात करेंगे। और फर्स्ट लिस्ट और रिफंड को लेकर क्या घोटाला किया उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। आगे बात करेंगे कि शिकायत दर्ज, अब किस प्रकार से विभाग के ऊपर शिकायत दर्ज कर रखी है, किसने की, कब की और क्यों की, इसके बारे में आपको रीजन बताऊंगा। और आगे बढ़ूंगा, एक बार देख लीजिए, मैं आपको बताऊंगा कि हम विभाग को जीमेल करने वाले थे सर जी एक दिसंबर को। मैंने पहले पिछले वीडियो में बताया था कि एक दिसंबर को विभाग को जीमेल करेंगे। उससे पहले मेरे पास एक आइडिया आया कि विभाग को जीमेल करने के पहले एक काम और किया जाए। अब कौन सा काम किया जाए वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो एक बार बात कर दे कि बहुत सारे बच्चों का ये भी कमेंट आते हैं कि सर जी हम अब क्या करें, बीएसटीसी का एग्जाम हमने अगस्त में दिया, 28 अगस्त को एग्जाम दिया, अगस्त के बाद सितंबर, सितंबर के बाद अगस्त, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, यानी कितना समय निकल चुका है, अभी उसके बारे में कोई अपडेट नहीं है, यानी हम और किसी और की अदर एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं। तो बात करते हैं कि सर जी अब किसकी तैयारी करें। देखो आपके सामने बहुत ही अच्छी भर्ती है कि पशु परिचारक भर्ती है और आपके सामने एसएससी जीडी की भर्ती है। और कुछ बच्चों का ये भी सवाल है कि जिन बच्चों के नंबर कम आए उनका सवाल है कि 2024 की बीएसटीसी तैयारी कब से शुरू करें। तो मैं आपको बता दूं, अभी आपको तैयारी किसकी करनी चाहिए, अभी आपको राजस्थान में पशु परिचारक की तैयारी करनी चाहिए, जिसके फॉर्म आपके दिसंबर में शुरू हो जाएंगे, ठीक है, 15 दिसंबर के बाद फॉर्म शुरू हो जाएंगे। और बात करें एसएससी जीडी के ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो गए तो उसकी तैयारी में लग जाओ, क्योंकि आपने राज आपने रीजनिंग पढ़ रखी है, आपने हिंदी पढ़ रखी है, तो आपका क्या है, आपका एसएससी जीडी में सिलेक्शन हो जाएगा। बहुत अच्छी वैकेंसी है एसएससी जीडी की, तो आप इसकी तैयारी में लग जाइए। इसकी सारी की सारी ऑनलाइन क्लासेस चल रही है अपने चैनल पे, तो एक बार देख लीजिए। इन सबकी तैयारी करने के लिए मुझे अभी एक बार इस नंबर पे क्या कर दीजिए, अभी इस नंबर पे क्या कर दीजिए, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए। अब बात करते हैं कि हमने ऐसा क्या काम किया जो कि एक दिसंबर को विभाग को जीमेल करने वाले थे, उससे पहले हमने क्या काम किया।
मैं विभाग को जीमेल करने वाला था, परंतु एक आइडिया और भी आया, सवाल आया कि जीमेल करने से पहले एक बार विभाग के ऊपर एक शिकायत दर्ज की जाए। शिकायत किस प्रकार से कि मैंने अपने टोल फ्री नंबर है 181 पे मैंने क्या किया, कॉल करके शिकायत दर्ज कराई। पूरी की पूरी कॉल रिकॉर्डिंग मेरे पास पड़ी है। मैंने विभाग की तरफ से मैंने विभाग के ऊपर शिकायत दर्ज करवाई थी कि बच्चों का एग्जाम 28 अगस्त को किया था और अभी से दो से ढाई महीना हो चुका है, ना तो कोई लिस्ट जारी हो रही है, ना बच्चों का 2022 का रिफंड आ रहा है। फिर भी क्या है, बच्चे इतने पीछे हैं कि बच्चे वीडियो देख लेते हैं फिर भी एक आगे नहीं आते हैं। और आपकी आवाज़ उठाने वाला कोई भी चैनल वाला आपके हित में कोई सपोर्ट नहीं करेगा। वो तो ऐसे ही करेगा कि फर्स्ट लिस्ट जारी हो गई, ये रहेगी कट ऑफ, ये मत करो। तो उनको ये पता नहीं कि बच्चों की ऐसी स्थिति में बच्चों का क्या करना, सपोर्ट करना चाहिए, बच्चों को भ्रमित किया जा रहा है। ठीक है, तो मेरी बात सुन लीजिए कि मैंने 181 पे शिकायत दर्ज कर ली टोल फ्री नंबर पे। उसका रिस्पॉन्स मुझे कब मिलेगा, उसका रिस्पॉन्स मुझे कल मिलने वाला है, यानी 2 दिसंबर को मुझे उसका रिस्पॉन्स मिलेगा। तो मैं 2 दिन का वेट कर रहा हूं ताकि आज विभाग को जीमेल करने वाले थे, 2 दिन हम आगे बढ़े, हमने विभाग को, विभाग के ऊपर शिकायत दर्ज करवा दी। 2 दिन में वापस उधर से रिटर्न मेरे पास कॉल आएगा, वहां से क्या अपडेट आती है, क्या जानकारी आती है, विभाग से वो बात करेंगे टोल फ्री वालों से, और फिर वापस मेरे पास अपडेट आएगी। तो हम 2 दिन का इंतजार कर रहे हैं, हमने 181 पे शिकायत दर्ज करवा दी। आप निश्चिंत रहें। और आपकी लिस्ट के बारे में हम विभाग को कब करेंगे, यदि 3 दिसंबर को हम विभाग को जीमेल करते हैं, उस दिन आपका संडे रविवार मिल रहा है और उस दिन आपका चुनाव का नतीजा भी आने वाला है, तो उस दिन हम कुछ भी नहीं करेंगे। यदि फिर भी हम 4 दिसंबर को इस बार विभाग को जीमेल करेंगे, मैं फिर बता रहा हूं कि आप पीछे मत रहिए, कुछ करना है, कुछ अच्छा करना है आपके हित में, तो आप सब आगे आइए, आपकी आवाज़ उठाऊंगा मैं, आपके दिल से दिल मिलके आपको सपोर्ट करूंगा। तो मेरी बात सुन लीजिए, आपको इस नंबर पे अभी का अभी मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए। बहुत सारे बच्चों ने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर रखा है और ग्रुप भी ज्वाइन कर रखा है। हमने क्या कर रखा है, व्हाट्सएप पे ग्रुप बना रखा है bstc काउंसलिंग 2023। इस फर्स्ट वाले ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, ताकि क्या करेंगे बीएसटीसी के काउंसलिंग की जो आपकी जीमेल का फॉर्मेट आपको इस ग्रुप में मिल जाएगा। तो बहुत सारे बच्चों ने इस ग्रुप को ज्वाइन कर रखा है। जिस बच्चों तक ये वीडियो नहीं गया, जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया पहले, तो एक बार इस नंबर पे क्या करना, व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना और विभाग को जीमेल करेंगे 4 दिसंबर सोमवार को सुबह 10 बजे। 4 दिसंबर सोमवार को सुबह 10 बजे विभाग को जीमेल करेंगे। हम 1 दिसंबर आज करने वाले थे, परंतु मैंने आज आपके लिए विभाग के लिए शिकायत दर्ज करवा दी ऑनलाइन। इसका नतीजा, इसका रिजल्ट मेरे पास कल तक आ जाएगा। यदि कल तक वहां से विभाग टोल फ्री नंबर से मेरे पास कोई जवाब आता है तो निश्चित रहिए आपकी लिस्ट के बारे में कोई ना कोई अपडेट आएगा मेरे पास, और फिर भी नहीं आता है तो विभाग को 4 दिसंबर को विभाग को जीमेल करेंगे। तो आप सभी एकजुट हो जाइए। यदि इसमें भविष्य आपके खतरे में, क्योंकि आपका जितना सेशन लेट होगा ना, नुकसान आपका जा रहा है, क्योंकि आपको पता है कि अभी राजस्थान में विधानसभा चुनाव हुए, इसका नतीजा 3 दिसंबर को आने वाला है। तो आपके वाकई में आपकी भर्ती 2024 में आपकी रेट की भर्ती आने वाली है, तो फिर आप 2024 में आएगी तो आप अवेलेबल नहीं हो पाओगे। आप दिनों दिन आपका समय बीता जा रहा है, यानी आपका 2023 में बीएसटीसी का एग्जाम कराएं, जिसका अपडेट समय पर न होने की वजह से हमारा सेशन लेट होगा, उसमें नुकसान आपका होगा। तो फिर बता रहा हूँ, सभी विद्यार्थी एकजुट हो जाइए।
और विभाग को जीमेल करेंगे चार दिसंबर सुबह, सोमवार को सुबह दस बजे। आप सभी को एकजुट होना होगा। आज मैंने शिकायत दर्ज की, वो कॉल रिकॉर्डिंग भी मैं आपको ग्रुप में डाल दूंगा और जो भी जब वहां से वापस मेरे पास कोई अपडेट आएगा सबसे पहले आपको दे दूंगा। तो चिंता ना करें, धैर्य बना के रखें। और आपने काफ़ी समय आपने बिताए हैं तो अब क्या करें, इंतजार नहीं करना है। वैसे साथ में बीएसटीसी की तैयारी कर रहे हो कोई बात नहीं, पशु परिचर्या की तैयारी शुरू कर दो और एसएससी जीडी की तैयारी कर दो, आपका लिस्ट जारी हो जाएगा, चिंता नहीं करनी है, परंतु उन तैयारी को नहीं छोड़ना है। बहुत अच्छी वैकेंसी आ रखी है, तैयारी में लग जाइए। और भी अच्छी जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलूंगा अगली वाली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, खमागनी।